एलो फ्रेंट्स, वालकम बेग टो इंजिनेरिंग नौलेज। फ्रेंड्स, आज हम लोग देखेंगे Change of Entropy during the flow process तो flow process के दौरान जो Entropy change होता है, वो कैसे होता है वो हम लोग आज कुछ Equation के थूँरू देखेंगे ठीक है फ्रेंट्स तो देखिए हमें पता है कि DQ is equal to DU plus PDV ठीक है तो इसको हम लोग लिख सकते है DQ को क्या लिख सकता है TDS हमें पता है DQ is equals to TDS होता है is equals to DU plus PDV ठीक है और देखिए हमें पता है कि जो cv होता है cv is equal to क्या होता है du by dt ठीक है तो यहां से क्या लिख सकता है du is equal to cv dt और हमें यह भी पता है कि pv is equal to rt तो यहां से हम लोग क्या लिख सकता है कि p by t is equal to r by v ठीक है फ्रेंड्स तो देखिए यहाँ पर क्या कर सकते हैं हम लोग ds is equal to du by t plus p by t dv ठीक है तो यहाँ पर क्या लिख सकते है ds is equal to du को क्या लिख सकते है cvdt तो cv dt by t plus p by t को क्या लिख सकते हैं हाँ से r by v dv तो इसको एकर हम लोग लिखें कि ds is equal to cv dt by t plus r dvyv तो यह जो equation आ रहा है यह एक equation है जिससे हमें पता चल सकता है कि जो change of entropy है वो क्या है ठीक है friends और यह किस के उपर depend कर रहा है यह temperature और volume के उपर depend कर रहा है तो यह गया एक equation ठीक है friends अभी हम लोग इस equation से क्या लिख सकते है देखिए ds is equal to cv dt by t plus यहाँ पर जो r है r को क्या लिख सकते हम लोग हमें पता है कि r is equal to cp minus cv होता है तो यहाँ पर लिख सकते हम लोग cp minus cv into dvy by v ठीक है friends तो देखिए यहाँ से क्या लिख सकते है ds is equal to cv dt by t minus of मैं यह cv into dv by v यहां पर लिख रहा हूं cv dv by v plus of cp into dv by v ठीक है अभी देखिए हमें यह पता है कि pv is equal to rt तो यहां पर क्या लिख सकते हैं हम लोग dp by p plus dv by v is equal to dt by t यह हम लोग लिख सकता है तो देखिए यहां पर अगर dt by t minus dv by v हम लोग लिखे तो इसका अंसर क्या आएगा dp by p यहां से लिख सकता है तो इस यह जो dt by t minus dv by v है इसको हम लोग यहां पर पूट करेंगे इस value को कैसे देखिए ds is equal to cv अगर common ले ले तो क्या आजाएगा dt by t minus dv by v plus cp dv by v तो इसको अगर लिखे तो क्या होगा ds is equal to cv into यहां से dp by p dp by p plus cv into dv by v यह आगया हमारा दूसरा equation जिससे हम लोग change of entropy निकाल सकते है ठीक है तो यह जो equation है वो किसके उपर depend कर रहा है यह कर रहा है pressure और volume के उपर ठीक है friends अभी देखिए फिर से हमें पता है कि dq is equal to d u plus p dv ठीक है तो यहां पे हम लोग लिख सकते है कि dq is equal to d u plus यहां पे मैं v dp add कर रहा हूं और v dp subtract भी कर रहा हूं तो इसका मतलब same है plus p dv रख रहा हूं ठीक है तो अभी देखे यहां प plus vdp plus più dv minus pdv minus vdp ठीक है तो यहां पे देखिए यहां पर हमें पता है कि h is equal to क्या होता है u plus pv तो यहां पर हम लोग क्या लिख सकते है dh is equal to du plus pdv plus vdp ठीक है friends तो यह जो value है इस value को मैं यहां पे put कर रहा हूं तो क्या होगा dq is equals to यह जो value S का value क्या है dh तो dh minus vdp ठीक है तब देखिए हमें पता है dq is equals to क्या है t of ds is equals to dh को हम लोग क्या लेख सकते है हमें पता है cp is equals to dh by dt मतलब dh क्या हो जाएगा dh is equals to cp into dt तो यहां पर देखिए dh को क्या लेख सकते है cp into dt तो इसको क्या लेख सकते है ds is equals to cp dt by t minus vyt dp ठीक है तो अभी देखिए हमें पता है क्या pv is equals to rt होता है तो यहां से हम लोग लिख सकते है vyt is equals to r by p ठीक है तो इस वे लुकों मैं यहां पर पूट कर रहा हूँ तो क्या जाएगा ds is equals to cp dt by dt minus vyt को क्या लिख सकते है r dp by p तो यह जो equation है यह order equation है जिससे हम लोगों को जो change of entropy है वो पता चल सकता है ठीक है friends हमने देखा जो तीन equation हमने निकाला है इन तीनों equation से हम लोग जो change of entropy है flow process के दोरान वो हम लोग निकाल सकते है ठीक है friends तो friends आज के लिए इतना ही अगर आपको मेरे वीडियोज पसंदा रही है तो like, share और comment जरूर कीजेगा और engineering knowledge को subscribe भी कीजेगा क्योंकि मैं ऐसी वीडियोज आपके लिए लाता रहूँगा Thanks friends, जाहिंद